सभी को नमस्कार। बात करते हैं PGT SANSKRIT की भर्ती की। जैसे कि सबको पता है इसमें एक फैसला आ गया था और उसके अनुसार जो है ना कार्रवाई शुरू हो जानी थी, लेकिन नहीं हुई है। उसके भी कारण है, क्योंकि सबसे पहली बात तो मैं अपनी बता दूं, क्योंकि मुझे आचार्य के बारे में मुझे खुद संदेह था कि उसमें सिर्फ शिक्षा शास्त्री लिख दिया तो कुछ सवाल रह गए थे और वही सवाल कमीशन की नज़र में भी आए कि हम ऐसे कैसे करें, और उसको लेकर जो है ना अब हालिया में जो है ना सरकार दोबारा से सुप्रीम कोर्ट के पास पहुंची है ऑर्डर को Modified कराने के लिए। अब उसमें क्या मॉडिफिकेशन है, क्या चेंज है, वो देखते हैं इस वीडियो में। एक आईए लगाई थी, इंटरवेंशन एप्लीकेशन होती है क्लैरिफिकेशन डायरेक्शन के लिए, यानी कोई भी जो ऑर्डर के रिगार्डिंग है क्लैरिफिकेशन मांगी थी कोर्ट से और डायरेक्शन मांगी थी। अभी कल को सरकार कुछ और कर दे, कोर्ट का ऑर्डर किसी और संदर्भ में हो या कुछ और प्रकार से कोर्ट ने बोला, वो चीज़ें क्लियर करने के लिए सरकार खुद गई थी भाई। और पंद्रह तारीख को इसकी जो है ना सुनवाई थी। हालांकि ऑर्डर तो कल का आ रहा है, पर मैं थोड़ा बिजी था, नहीं टाइम लग गया था। अब बात कर लेते हैं जज का, पिटिशनर का, रिस्पोंडेंट सब की तरफ से वकील खड़े हैं ऊपर। चलो, upon hearing the counsel the court made the following order. भाई हियरिंग के पश्चात ये ऑर्डर पास किया। आइए number so and so. The Haryana Staff Selection Commission has moved this application seeking clarification of the order dated सत्रह दस दो हज़ार तेईस। अभी एचएसएससी ने ये एप्लीकेशन लगाई है और क्लैरिफिकेशन सीख कर सीकिंग क्लैरिफिकेशन, जो ऑर्डर सत्रह दस को आया था उसमें कुछ क्लैरिफिकेशन मांगी है। In terms whereof it was directed, जहाँ पे किसमें उस ऑर्डर में क्या किए, it was directed to prepare a common merit list of the candidate, क्योंकि उसमें एक ऑर्डर किया था भी एक कॉमन मेरिट लिस्ट तैयार करो इन कैंडिडेट की नंबर एक कॉलम पे, those who were eligible even prior to तेईस छः दो हज़ार सत्रह and have already been placed in the selection. की नंबर एक तो वो थे जो दो तेईस से दो हज़ार सत्रह नोटिफिकेशन आने से पहले भी एलिजिबल थे और उनका सिलेक्शन लिस्ट में नाम भी है। नंबर दो, the candidate having qualification of Shiksha Shastri, और नंबर दो पर वो कैंडिडेट जिनके पास शिक्षा शास्त्री की क्वालिफिकेशन है, who were earlier claiming eligibility on the basis of the government circulars and in any case become eligible as a result of the amendment in the rules on तेईस से दो हज़ार सत्रह, जो कि अपनी एलिजिबिलिटी क्लेम कर रहे थे पुराने सर्कुलर के आधार पर, और जब तेईस से दो हज़ार सत्रह को नोटिफिकेशन आया उसके बाद वो आज के दिन एलिजिबल हो गए थे। इन दोनों आधार को लेकर वो अपनी दोनों ये ऑर्डर जो है ना पास किया गया था भाई।
<clears throat> ये तो पुराने ऑर्डर की बात की है मैंने। अब उसमें ये कहा था भाई शिक्षा शास्त्री को और उनको लेकर कंबाइंड मेरिट लिस्ट तैयार करो। अब क्या है, नंबर दो पॉइंट में देख लेते हैं। The commission has now informed that some of the candidate having qualification of Shiksha Shastri have not been interviewed so far and are yet to be selected. तो अब कमीशन ने जो है ना कोर्ट को जाकर बताया है, अब इनमें से कुछ कैंडिडेट जिनके पास शिक्षा शास्त्री क्वालिफिकेशन है have not been interviewed, उनका तो जो है ना अभी तक इंटरव्यू भी नहीं हुआ है और, और उनका जो है ना सिलेक्शन बाकी है, क्योंकि सिलेक्शन तो उनका भी हो सका है। तो अब कोर्ट के सामने एक नया सवाल चलेगा कि भाई जब इंटरव्यू नहीं हुआ तो सिलेक्शन क्यों कर करें, और जब इंटरव्यू नहीं लें तो फिर सबके साथ न्याय नहीं होया भाई, क्योंकि सबके उस क्राइटेरिया में जो भी आता होगा सबका इंटरव्यू होना चाहिए और सबका सिलेक्शन भी होना चाहिए मेरिट बना के। तो कोर्ट के सामने ये सवाल गया है भाई, अब भाई अभी तो इंटरव्यू भी नहीं होया है तो हम मेरिट लिस्ट कैसे तैयार करें। That being so, the order dated सत्रह दस दो हज़ार तेईस is modified clarified in the following terms. अब कोर्ट ने कहा है कि ये बात देखते हुए भी अभी इंटरव्यू नहीं आया है, हम जो है ना अपने सत्रह दस तेईस के ऑर्डर को Modified Clarified करते हैं इन टर्म्स में, इन शर्तों के साथ। अब ये देखने वाली बात है, तीन नंबर पॉइंट का एक नंबर पॉइंट देख लेते हैं। पहला, let the remaining candidate having qualification of Shiksha Shastri be interviewed at the earliest and in an in any case within two weeks. तो अब कोर्ट ने कहा है अभी जो भी शिक्षा शास्त्री क्वालिफिकेशन के कैंडिडेट इंटरव्यू के लिए रहते हैं उनका इंटरव्यू जल्दी से जल्दी लिया जाए और विद इन टू वीक्स, यानी उससे पहले हो जाता और लेकिन आपको दो हफ्ते के अंदर इनका जो है ना इंटरव्यू लेना है। हालाँकि ये चीज़ पॉसिबल धरातल पर है नहीं इतनी जल्दी, तो इसमें थोड़ा है कैंडिडेट को बुरा भी लगेगा लेकिन थोड़ा और समय लगेगा, तब तक जनवरी की डेट आ लेगी इसमें, क्योंकि नेक्स्ट डेट इसमें जनवरी की है। चलो पहले नंबर पॉइंट पर दिया कहा भाई जिनके इंटरव्यू रहते हैं शिक्षा शास्त्री के उनके इंटरव्यू लिए जाए। चलो नंबर दो पर देख लेते हैं। If the state government and the staff selection commission are satisfied, अगर स्टेट गवर्नमेंट यानी राज्य सरकार और H S S C are satisfied, अगर वो संतुष्ट हैं किस बात में, that the candidate possessing the qualification of Acharya are also eligible, let they be also interviewed within the stipulated period. उन्होंने कहा अब सरकार पर छोड़ा है, देखो ये ऑर्डर नहीं है, अगर सरकार और एचएससी संतुष्ट है कि जो आचार्य की क्वालिफिकेशन वाले कैंडिडेट हैं वो भी एलिजिबल हैं सरकार की नज़र में और एचएसएससी की कोर्ट की नहीं, उनको भी इंटरव्यू किया जाए इसी पंद्रह दिन के साथ, यानी कि जो शिक्षा शास्त्री उन्हीं के साथ इनका भी इंटरव्यू लिया जाए अगर सरकार संतुष्ट है तो। क्योंकि जहाँ तक मुझे लगता है एचएसएससी ने ये सवाल भी रखा होगा कि भाई हम आचार्य के बारे में कोई, क्योंकि क्लैरिफाई सा आदेश आया नहीं था आचार्य का, उसमें ना आचार्य का जिक्र था, सिर्फ शिक्षा शास्त्री का जिक्र था, इसलिए ये पॉइंट दो नंबर कोर्ट को डालना पड़ा। अगर ये सरकार के ऊपर है, सरकार इसमें सहमत है कि नहीं है। If, if का मतलब यदि, यदि दस, यदि स्टेट गवर्नमेंट, ऑर्डर नहीं है, बाकी हो सके इनका भी हो जाए और अच्छी बात से दस ग्यारह कैंडिडेट इनका भी हो जाए तो किसके घर से के जा है, क्योंकि एक बात अच्छी की ही ऑर्डर में कोर्ट ने, वो मैं बताता हूँ जब आएगी। नंबर तीन पॉइंट है, एक common selection list may be prepared without without determining inter se merit of the candidate. अब तीन नंबर में कहा है कि एक कॉमन सिलेक्शन लिस्ट तैयार करो करो और जिसमें मेरिट डिसाइड बेशक ना करो, अगर इनकी मेरिट किसकी के ना, कॉमन सिलेक्शन लिस्ट तैयार करो without determining inter se merit of the candidate belonging to the three candidate, इन तीनों कैंडिडेट के कैटेगरी के कैंडिडेट की, रेफर टू the above जो ऊपर डाल दिखाए हैं। However a common selection list for the purpose of provisional appointment be prepared, लेकिन इसके बाद भी एक कॉमन सिलेक्शन लिस्ट अपॉइंटमेंट के लिए तैयार की जानी चाहिए, कर सकते हैं मतलब बी प्रिपेयर्ड यानी तैयार रखो। अब नंबर चार पॉइंट है, the order of the placement in the said selection list shall be as follows. अब उन्होंने कहा है जो ऑर्डर होगा यानी कि सीक्वेंस जो होगी placement in the said selection list, यानी सिलेक्शन लिस्ट में जो सीक्वेंस होगी शैल बी एज फॉलोज, वो इस प्रकार रहेगी। नंबर एक पे पहली कैटेगरी में कौन आएगा, the candidate who were eligible prior to तेईस छः दो हज़ार सत्रह मे फर्स्ट बी अकोमोडेटेड, यानी जो कैंडिडेट तेईस छः सत्रह से पहले एलिजिबल थे और उनका जो ना सिलेक्शन भी हो रखा है, उनको सबसे पहले अकोमोडेटेड ज्वाइनिंग दी जाए, अकोमोडेट किया जाए। नंबर दो, इमीडिएटली बिलो देम, उनके तुरंत बाद the candidate having qualification of Shiksha Shastri be adjusted, उनके तुरंत बाद जो कैंडिडेट शिक्षा शास्त्री के हैं उनको एडजस्ट किया जाए। नंबर तीन पे है, the candidates having the qualification of Acharya may also be adjusted below the candidate having Shiksha Shastri qualification. अब तीन नंबर में कहा the candidate जिनके पास आचार्य की क्वालिफिकेशन है मे आल्सो बी एडजस्टेड, वे भी एडजस्ट किए जा सकते हैं below the candidate having Shiksha Shastri qualification. Shiksha Shastri की क्वालिफिकेशन के वाले कैंडिडेट के तुरंत बाद वो भी एडजस्ट किए जा सकते हैं। नंबर तीन में बोला। अब नंबर चार के बाद नंबर पाँच पॉइंट आ गए, क्योंकि ये तीन पॉइंट थे चार नंबर कॉलम के। अब पाँच में क्या कहा है, the combined selection list in the above mentioned order may please be notified for the purpose of provisional appointment. जो कंबाइंड मेरिट लिस्ट है इन सब की, वो नोटिफाई कर दी की जा सकती है ताकि इनको प्रोविजनल अपॉइंटमेंट दी जा सके, क्योंकि अभी केस का फाइनल फैसला नहीं आया है। अभी जिसकी भी अपॉइंटमेंट होगी वो सब्जेक्ट टू रहेगी इस केस से, प्रोविजनल होगी वो। नंबर पाँच में ये Clarified किया है। नंबर छः में the provisional allot appointment shall be subject to the outcome of this proceeding. ये वो लाइन आ गई जो मैंने पहले बोल दी, जो अपॉइंटमेंट है ये जो है ना भाई इस केस से बंदी रहेंगी, इसके साथ सब्जेक्ट टू रहेंगी, जो इसका फैसला आएगा वो उन पर लागू होगा। अगर इनके खिलाफ आ गया तो इनको बाहर होना पड़ेगा। फिलहाल ये अंतरिम व्यवस्था है। Where the question of inter se merit of the candidate will be determined, जिसमें जो है ना जो क्वेश्चन था मेरिट का वो डिसाइड किया जाएगा, उसमें डिटरमाइंड किया जाएगा। वो केस यानी उस केस से ये संबंधित रहेंगे, न्यू कोना कि इनके ऊपर कोई केस करना, केस तो देखो रहेगा और उस केस से सब्जेक्ट टू भी रहेंगे, उसके जो फाइनल फैसला होगा उससे बंधे ये रहेंगे। अब नंबर सात, appointments are directed to made against all the advertisement post. अब ये वो लाइन है जो मैं पहले बता रहा था, अपॉइंटमेंट आर डायरेक्टेड यानी जितनी भी अपॉइंटमेंट है वो made against all the advertise post, यानी जितनी भी एडवर्टाइज पोस्ट है उनके अगेंस्ट अपॉइंटमेंट दी जा सकती है और दी जानी चाहिए। And such anticipated vacancies which the state government may decided to fill up to resolve the long pendency controversy. अब ये क्या कहा है, और वो सारी वैकेंसीज जो कि स्टेट गवर्नमेंट भरना चाहती है, और वो क्यों फैसला किया है, क्योंकि लॉन्ग पेंडेंसी है कंट्रोवर्सी, क्यों, क्योंकि न्यू लाले 2015 की भर्ती है, चौबीस आने वाला है, नौ साल हो गए समझो, आठ तो हो लिए। अभी इतना लंबा के कोर्ट केस चल रहे हैं, इसलिए सरकार चाहती है कि इसका निपटारा हो। निपटारा हो तो वो जो वैकेंसी वो एंटिसिपेट कर रही है, यानी अभी इतनी हम और भर सकें, कोर्ट ने उन पर से फ्री होल्ड सरकार को दे दिया है कि आप चाहो तो नोटिफाइड जो पोस्ट है मेरे ख्याल छह सौ छब्बीस उनसे आगे भी इसमें भर सकते हो, ताकि इस सारे मामले का निपटारा हो जाए और शिक्षा शास्त्री भी आचार्य भी सबको अकोमोडेट किया जा सके। Such anticipated vacancies which this may also resolve the long पर, ठीक है। अब आगे interlocutor application is accordingly, जो एप्लीकेशन लगाई थी ये जो है ना भाई डिस्पोज ऑफ निपटारा कर दिया गया। Post the matter on the notified date तेईस एक दो हज़ार चौबीस, और जो ये मैटर है अब इसकी अगली सुनवाई तेईस जनवरी दो हज़ार चौबीस को होगी। तो कुल मिलाकर भाई मोटा मोटा तो मैंने बता दिया भाई, सबसे पहले तो ज्वाइनिंग उनको दी जाएगी जो सबसे पहले एलिजिबल थे, यानी एम ए वाले मान लो, और उनका सिलेक्शन लिस्ट में नाम भी है, तो सबसे पहले उनको ज्वाइनिंग दो। उसके बाद शिक्षा शास्त्री के जो रहते हैं उनकी जो इंटरव्यू किए जाए, और उसके बाद एक मेरिट लिस्ट फाइनल तैयार किया जाए जिसमें पहले नंबर पर एम ए वाले आ जाएंगे, दूसरे पर शिक्षा शास्त्री, तीसरे पर आचार्य। और अगर पोस्ट की कोई दिक्कत आवे है तो सरकार जो है ना जो निपटारा चाहती है तो अगेंस्ट एडवर्टाइजमेंट पोस्ट यानी इनसे अलावा भी सरकार जो है ना ज्वाइनिंग दे सकती है। एक वो कैप्सी जो होती है ना एडवर्टाइज पोस्ट की, वो कोई ज़्यादा सी नहीं है, मतलब कोर्ट ने हिंट इनको दे दिया है कि हमें कोई ज़्यादा सी प्रॉब्लम नहीं है, आप चाहो तो इस मामले का निपटारा कर सकते हो। और ये सारे जो है ना ज्वाइनिंग प्रोविजनल होंगी और सब्जेक्ट टू रहेंगी इस केस के फाइनल रिपोर्ट पर।
केस वो है, आपने शुरू में पता होगा क्यों आया था एलपी उन्नीस सौ अट्ठाईस का जो फैसला आया था, उसके अगेंस्ट ये केस जो है ना तरसेम शर्मा एंड अदर्स का लगाया गया था। तो इसमें पहला फैसला आया था, उसके खिलाफ जो है ना सरकार खुद कोर्ट में गई है। कोर्ट ने क्योंकि कुछ क्लेरिफिकेशन बाकी थी इसमें ठीक किया जाना ना, इसमें आगे फिर दिक्कत आती। अब कोर्ट ने जो है ना सारी चीज़ें क्लेरिफाई कर दी है। हाँ, इसका फाइनल फैसला कोर्ट करेगा तेईस एक को या उससे सो एंड सो आगे जो डेट आओगे उन पर। तो कुल मिला के छोटी सी वीडियो थी, पर छोटी सी बात थी। अब सारा काम एच एस एस सी के ऊपर। एच एस एस सी को सबसे पहले तो शिक्षा शास्त्री आचार्य के जिनके वो रहते हैं इंटरव्यू, उनके इंटरव्यू लेने हैं। उसके बाद एक कॉमन मेरिट लिस्ट तैयार करनी है प्रोविजनल, और उसके अनुसार जो है ना ज्वाइनिंग देनी है। ज्वाइनिंग पर कोई स्टे नहीं है किसी प्रकार का, और ना न्यू है भाई छः सौ छब्बीस पे ज्वाइन कराओ ना, और चाहे आगे तो भी ज्वाइन करा दो। कोर्ट ने पूरी तरह से इनको फ्री कर दिया है भाई आप इसको निपटारा करो। हाँ, फाइनल फैसले से ये सारी चीज़ें बंदी रहेंगी। तो अब जो है ना मेरा तो आप लोगों को भाई चलो शुभकामनाएं। पहला भी दी थी, वो तो काम चला नहीं भाई, सरकार फिर चली गई, क्योंकि आचार्य वाला तो मामला मैंने खुद कहा था भाई आचार्य का इसमें कोई जिक्र नहीं है। और अब भी मेरे ख्याल कोर्ट ने कोई स्पष्ट नहीं कहा है कि एक जगह तो लिख दिया था अगर सरकार इफ सरकार चाहे तो, बाकी मेरे ख्याल थोड़े कैंडिडेट उनका भी हो जाएगा और हो जाना चाहिए, क्योंकि निपटारा तो उसी हिसाब से होता है। और मेरे ख्याल इन्हीं पोस्टों के अंतर्गत सबका ज्वाइनिंग भी हो भी जाओगी। और मान लो दस बीस बार भी जा तो कोई प्रॉब्लम है नहीं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया है बाहर जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब यो जो है ना फाइनल निपटारा सिर्फ एच एस एस सी के ऊपर है, सरकार के ऊपर है। अपनी टीम बनाकर दस बीस आदमी हर समय अपनी पैरवी करो केस की, बिना पैरवी भाई वहाँ कोई नहीं पूछता है। अपना चेयरमैन साहब से रिक्वेस्ट करते रहो और जो बंदे हैं उनसे रिक्वेस्ट करते रहो, सरकार से मिलते रहो, जितना हो सके भी अपने केस की जितनी जल्दी पैरवी करोगे उतनी जल्दी आप लोगों की ज्वाइनिंग हो जाएगी। बढ़िया टीम तैयार करके दस रुपये अपने इकट्ठे करके खाने खर्चे के और इस केस की पैरवी कर लो, आपकी ज्वाइनिंग हो जाओगी। कोर्ट का कोई स्टे फिलहाल नहीं है। धन्यवाद भाई।